तो दोस्तों, अगर आप ट्रेन में सफ़र करते हैं और अपना टिकट काउंटर से बुक कराते हैं या फिर Counter Ticket लेके आप ट्रेन में सफ़र करते हैं तो आप इस वीडियो को कंप्लीट देखिएगा, क्योंकि आपको इस वीडियो में Counter Ticket से रिलेटेड कुछ ऐसे खास बातों के बारे में बताने वाले हैं जिसके बारे में आपको पता नहीं होगा। मैक्सिमम लोगों को इसके बारे में जानकारी नहीं होता है, जिसके कारण आगे चल के ट्रेन में उनको कुछ जुर्माना देना पड़ सकता है और अच्छा खासा फाइन लग जाता है। तो दोस्तों, क्या है ये जानकारी, सब कुछ आपको इस वीडियो में मिलने वाली है, तो वीडियो को कंप्लीट देखिएगा और चैनल पर तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑन कर दीजिएगा। तो दोस्तों, मेरा नाम है आसिफ और आप देख रहे हैं Ashif azad YouTube चैनल। तो दोस्तों चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों मान लीजिए कि अगर आपने काउंटर का टिकट लिया है और ट्रेन में सफ़र कर रहे हैं और उसी टाइम अगर टीटी आता है और आपसे टिकट मांगता है और जब आप अपने टिकट को चेक करते हैं तो आपको अचानक से पता चलता है कि जा मेरा जो टिकट है वो तो घर पे ही छूट गया, मैंने तो पर्स में रखना ही भूल गया। तो उस टाइम आप क्या करेंगे? और अगर मान लीजिए कि आपके पास उस टिकट का फ़ोटो भी हो या फिर रेलवे द्वारा जो एसएमएस भेजा जाता है वो भी आपके मोबाइल में हो, तो क्या आप उस टाइम उस एसएमएस को दिखा के टीटी से बच सकते हैं? क्या आपको उसके लिए जुर्माना नहीं देना पड़ सकता है? इसी के बारे में आज हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं और आपको बताने वाले हैं कि अगर आपके साथ भी ऐसा हो जाता है तो आपको क्या करना चाहिए। तो दोस्तों इसको समझने से पहले हमको ये पता होना चाहिए कि रेलवे में जो टिकटिंग सिस्टम होता है वो कितने टाइप्स के होते हैं और कौन-कौन से मेथड से हम टिकट को बुक कर सकते हैं। तो जैसा कि हम सबको पता होता है कि एक ऑनलाइन मेथड होता है जो कि हम अपने मोबाइल से भी अपने टिकट को बुक कर सकते हैं, और एक जो होता है वो काउंटर से हम जाके टिकट लेते हैं और उसका जो भी फिजिकल कॉपी होता है वो अपने हाथ में रखते हैं या फिर अपने साथ रखते हैं जब भी हम ट्रेन में सफ़र करते हैं। तो दोस्तों जैसा कि हम सबको पता होता है कि जो भी ऑनलाइन टिकट होता है और वो हम अपने मोबाइल से बुक करते हैं, तो जब भी हम उसको बुक करते हैं या फिर कैंसिल करते हैं तो उसका जो भी अपडेट होता है वो टीटी के पास होता है। जब हम ट्रेन में सफ़र करते हैं तो टीटी के पास हर घंटे का अपडेट होता है कि आपने अपने टिकट को कैंसिल किया है या फिर उसको बुक किया है, मतलब जो भी हम अपने टिकट में करते हैं उसके बारे में टीटी को पता होता है। और जब हम काउंटर से वेटिंग टिकट लेते हैं और जो हमारा टिकट होता है वो कंफर्म हो जाता है, तो एक जो चार्ट बनता है वो टीटी के पास होता है और टीटी को पता होता है कि उस चार्ट में कौन सा जो टिकट है वो कंफर्म है और कौन सा वेटिंग है। तो अगर आपने काउंटर का टिकट लिया है और जब आप ट्रेन में सफ़र करते हैं तो पहला नियम तो ये है कि आपको जो टिकट है वो साथ में रखना होता है। अगर आपके पास जो काउंटर है उसका टिकट नहीं है और उसका एसएमएस है या फिर फोटो है वो कोई भी वैलिड नहीं होता है अगर आपके पास टिकट नहीं है तो, क्योंकि टीटी को इतना पता होता है कि अगर आपके पास Counter Ticket नहीं है तो उसका सीधा-सीधा मतलब वो यही समझता है कि आपका टिकट कैंसिल है। क्योंकि काउंटर जो टिकट होता है उसको आप ट्रेन खुलने से आधा घंटा पहले भी कैंसिल करा सकते हैं, या फिर अगर आपका ट्रेन कैंसिल हो जाता है या फिर आपका ट्रेन छूट जाता है तो आप उसको आधा घंटे के अंदर में आप काउंटर पे जाके उसको कैंसिल करा सकते हैं और उसका रिफंड ले सकते हैं। तो इसलिए जो टीटी होता है वो आपको एसएमएस पे भरोसा नहीं करता है और जो फ़ोटो होता है उस पर भरोसा नहीं करता है। वो यही समझता है कि आपका जो टिकट है वो कैंसिल है और अगर आपके पास काउंटर का टिकट है उसको दिखाएंगे तो आपको कोई दिक्कत नहीं होगा, लेकिन अगर आपके पास टिकट नहीं है तो आपको जुर्माना देना पड़ता है, क्योंकि इसका मतलब यही होता है कि आपके पास टिकट नहीं है। क्योंकि Counter Ticket ही ऐसा टिकट होता है जिसको आप ट्रेन खुलने से आधा घंटा पहले तक आप उसको कैंसिल करा सकते हैं, या फिर अगर ट्रेन छूट भी जाता है तो आप उसको कैंसिल करा सकते हैं और हैंड टू हैंड उसका जो रिफंड होता है वो ले सकते हैं। लेकिन अगर आपने मोबाइल से टिकट को बुक किया है तो अगर आप उसको कैंसिल करते हैं तो वो टीटी को पता चल जाता है कि आपका जो टिकट है वो कैंसिल हो गया है। तो दोस्तों आशा करता हूँ कि आपको समझ में आ गया होगा कि अगर आपके पास काउंटर का जो टिकट है वो साथ में नहीं है तो क्या आप उसके बिना आप ट्रेन में safar kar sakte hain या फिर आपको जुर्माना देना पड़ेगा। तो आइंदा से अगर आपके साथ ऐसा होता है तो आप कोशिश करिए कि आपका टिकट आपके साथ हो और अगर नहीं है तो आपको जुर्माना देना पड़ेगा, इसके लिए कोई भी सुविधा नहीं है। अगर आपका टिकट गुम हो गया है और आप ट्रेन में सफ़र नहीं कर रहे हैं, उससे पहले ही आपका टिकट गुम हो गया है, तो उसके लिए आप उसका डुप्लीकेट जो कॉपी होता है वो निकलवा सकते हैं। आप काउंटर पे जाके और वहाँ पे आपको पचास रुपये लगता है और उसका जो डुप्लीकेट टिकट होता है वो निकाल के दे दिया जाता है, तो उससे आपको आगे चल के दिक्कत नहीं होता है। लेकिन ट्रेन में अगर आपके पास टिकट नहीं है तो इसके लिए कोई भी रूल्स नहीं है, आपको वहाँ पे फ़ाइन देना पड़ेगा। तो दोस्तों video अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करिए और चैनल पर नए तो Subscribe करिए। मिलते हैं अगले video में। जय हिंद।